हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। class-12th Chemistry Ncert में Chapter-3 चल रहा है, न्यू बुक के आधार पर Chapter-3 है बच्चों, Chemical Kinetics अर्थात रासायनिक बलगतिकी। एनसीईआरटी में 2024 में जो चैप्टर 1 सॉलिड स्टेट वो हटा दिया गया है, इसलिए आप लोगों को सॉलिड स्टेट नहीं पढ़ना है। आज के इस लेक्चर में बच्चों आप लोग समझने वाले हैं शून्य कोटि अभिक्रिया किसे कहते हैं। शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए व्यंजक काफी महत्वपूर्ण है, थोड़ा सा आपको समय देना होगा। बच्चों आप लोगों से मैं हमेशा कहता हूं कि इसके पहले जो भी वीडियोज हैं वो प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, ताकि जैसे भी मैंने अभिक्रिया की कोटि, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन या अणुसंख्यता, अभिक्रिया की कोटि और अणुसंख्यता में अंतर, ये चीजें मैंने करा दिया है। क्रम से आपको जैसे Chapter-3 चल रहा है ना रासायनिक बलगतिकी, इसका पार्ट 1, पार्ट 2 मतलब लेक्चर 1 2 3 4 5 करके आपको प्लेलिस्ट में क्रम से मिल जाएगा। पहले आपको चैप्टर 1 मिलेगा जो विलयन था, फिर आपका जो वैद्युत रसायन है उस चैप्टर के वीडियोज मिल जाएंगे, फिर ये आपके रासायनिक बलगतिकी के। तो इसे आप लोग यदि इसके पहले के जो भी वीडियोज नहीं पाए हैं तो प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाकर देखें। तो आज आप लोग सीखने वाले हो शून्य कोटि की अभिक्रिया। सबसे पहले तो समझना बच्चों कि अभिक्रिया की कोटि कहलाती क्या है। बच्चों यदि मैं आपसे कह दूं कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के 10 मोल अणु जो हैं भाग ले रहे हैं, तो वो जितने भाग ले रहे हैं, जितने अणुओं की संख्या है वो अणुसंख्यता कहलाती है। पहले समझने की कोशिश करेंगे एकदम फैक्ट चीजें कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में जितने अणु भाग ले रहे हैं वो आपके अणुसंख्यता कहलाएंगे। जैसे मान लीजिए आपके विद्यालय में 500 बच्चे हैं, तो विद्यालय में विद्यार्थियों की संख्या कितनी है वो बच्चों आप कहेंगे कि 500 हैं। लेकिन कुछ ऐसे बच्चे हैं जो कि पूरक हैं, जो कि फेल हैं, तो यदि आ-, मैं आपसे कहूंगा कि एक्चुअल में पढ़ने वाले कितने बच्चे हैं जो प्रतिशतता को निर्धारित करेंगे कि आपके स्कूल का रिजल्ट कितना है, तो आप कहोगे कि सर मान लीजिए 250 बच्चे हैं तो 50% बच्चे पास हैं, तो 50% इन 250 बच्चे वो वास्तविक रूप से स्कूल के परसेंटेज को शो करेंगे कि इतने परसेंटेज बच्चे इस स्कूल में पास हैं, अर्थात रिजल्ट ला रहे हैं, अच्छे रिजल्ट से उत्तीर्ण हैं। तो अब दूसरा उदाहरण यदि मैं आपसे कह दूं कि जैसे मान लीजिए कहीं पे काम चल रहा है और काम में 25 लोग गए हैं, यानी 25 मजदूर उस काम को कर रहे हैं, एक प्रकार से मजदूर नाभिक हैं तो भी सही है, क्योंकि भाई मजदूरी सबको ही करते हैं, तो मतलब पांच पच्चीस लोग हम कह सकते हैं कि 25 लोग किसी काम को करने गए हैं, ठीक है, थोड़ा समझने की कोशिश करिए। लेकिन उसमें से केवल 20 लोग ही काम कर रहे हैं, 5 लोग थोड़ी से ढीले ढाले व्यक्ति हैं, मतलब हमेशा कामचोर जैसे नहीं बोलते हैं कि कुछ लोग काम नहीं करना चाहते, क्या बनता नहीं है, काम नहीं करना चाहते हैं। तो वास्तविक रूप से काम जो होने की दर है वो कितने व्यक्तियों पर निर्भर करेगा, 20 लोगों पर, 5 लोगों पर निर्भर नहीं करेगा। तो जो 25 लोग पूरे के पूरे गए थे तो वो अनुसंगता कहलाती, कहलाती है। लेकिन जिन्होंने काम किया ठीक है, जो काम उनको दिया गया था, जिन्होंने काम किया, जिससे काम प्रदर्शित हुआ कि इतना काम हो गया, वो उसकी कोटि कहला गई। ऐसे ही मान लीजिए किसी रासायनिक अभिक्रिया में जितने अणु भाग लेते हैं, जितने अणु भाग लेते हैं उनकी संख्या अणुसंख्यता कहलाती है। जितने अणु भाग लेते हैं उनकी संख्या अणुसंख्यता कहलाती है। और बच्चों जो अभिक्रिया के दर को निर्धारण करेंगे, यानी वास्तविक रूप से अभिक्रिया को संपन्न कराएंगे, वो आपकी अभिक्रिया की कोटि कहलाती है। समझना जरूरी है कि अभिक्रिया की कोटि और अणुसंख्यता में क्या अंतर है। अणुओं की संख्या जितने होड़ लग गए कि भैया चलो हम भी टक्कर करेंगे। अभिक्रिया कब संपन्न होती है? जब अणुओं के बीच टक्कर होता है। मान लीजिए 100 अणु गए, उसमें से 15 अणु टक्कर लिए, बाकी अणु टक्कर ही नहीं किए, तो कोटि 15 कहला गई, अणुसंख्यता 100 कहला गया। ठीक है, कहीं पे लड़ाई दंगा हो रहा है, 10 व्यक्ति दौड़े, 5 कहे हम तो फोड़ ही देंगे, 5 लड़ने लग गए, 5 खड़े हो गए, तो 10 लोग गए थे तो अणुसंख्यता 10 थी, लेकिन जो कोटि हो गई वो 5 है, जो एक्चुअल में वहां पे रिप्रेजेंट होकर के अपना काम करता है। ऐसे ही अभिक्रिया में भी कि जो अभिक्रिया के रेट को निर्धारित करे, अभिक्रिया के दर को निर्धारित करे। अभिक्रिया में भाग ले रहे हैं वो तो अणु है, अणु की संख्या अणुसंख्यता है, लेकिन जो अभिक्रिया के दर का निर्धारण करते हैं अभिक्रिया की कोटि हो जाती है बच्चों। अब शून्य कोटि में, अब जैसे अणुसंख्यता अणु, अ, कोटि सब हम प्रायोगिक रूप से कोटि का निर्धारण करते हैं और इसको यदि हम व्यक्त करते हैं तो हमेशा उसके सांद्रता के घातांक के रूप में। जैसे बच्चों यदि हम आपसे कह दें कि हमारे पास एक अभिक्रिया है ए प्लस बी और ये बना रहा है प्रोडक्ट, क्या बना रहा है? प्रोडक्ट, इसकी मात्रा स्मॉल है, इसकी मात्रा स्मॉल बी, तब रेट कहेंगे ना तो रेट ये समा, आपका अभिक्रिया का दर स्थिरांक होता है। इसको व्यक्त करने का तरीका होता है कि ए का पावर सांद्रता कितना स्मॉल ए और बी का पावर सांद्रता कितना है स्मॉल बी। ये आप सांद्रता को घातांक के रूप में लिखा जाता है। अब जब इनके घातांकों का योग शून्य हो, कितना हो बच्चों? शून्य हो, तो शून्य होगा तो आपका शून्य कोटि अभिक्रिया कहलाएगा। मतलब ए का सांद्रण स्मॉल ए, बी का सांद्रण स्मॉल बी, लेकिन यहाँ यदि शून्य है तो कहीं ना कहीं इनकी सांद्रता पर अभिक्रिया निर्भर ही नहीं करता। भाई यदि घात में शून्य हो जाए, कोटि कैसे निर्धारण करते हैं? ये जो आपके भैया अभिकारक है उनके सांद्रण को हम घात में व्यक्त करते हैं और उनका ही योग अभिक्रिया की कोटि का निर्धारण करता है। भाई जो भी अभिक्रिया में भाग ले, जैसे ए और बी भाग ले रहे हैं ना बच्चों, इसकी सांद्रण ए और बी इसको घात के रूप में लिखते हैं और कोटि जब हम निर्धारण करते हैं तो इसके घात को जोड़ देते हैं, ए प्लस बी यही उसकी कोटि है। लेकिन जब सांद्रण पर निर्भर ही ना करे, घात जीरो हो जाए, तो वहां पर अभिक्रिया की कोटि शून्य होगी।
मतलब जो अभिक्रिया किसी भी पदार्थ के सांद्रण पर निर्भर ही नहीं करता। रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ आपके रिएक्टेंट कहलाते हैं बच्चों। रिएक्टेंट मतलब भाग लेने वाले पदार्थ अर्थात अभिकारक, लेकिन अभिकारक पर ही निर्भर ना करे। तो जैसे हम रेट कहते हैं, रेट अभिक्रिया की दर, तो बच्चों ये जैसे मैं कहा ये मेरा के स्थिरांक है, मान लीजिए कोई हमारे पास पदार्थ है उसका घातांक जीरो हो जाए, ठीक है, इसमें कह रहा हूं ए से कोई पदार्थ बी में आपका परिवर्तित हो रहा है, तब इसके लिए जो रेट है इसके सांद्रण पर यदि निर्भर ना करे, ठीक, ठीक है, तो सांद्रण पर निर्भर नहीं करेगा तो वो शून्य कोटि का कहलाएगा और शून्य कोटि में हम पावर जीरो लिखते हैं बच्चों। ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो एक समान अभिक्रिया आप सबको पता है कि मान के चलते हैं समान अभिक्रिया हमारे पास है, एक समान अभिक्रिया जो है, समान अभिक्रिया कि हमारा एक रिएक्टेंट था बच्चों, वो किसमें बदल रहा है, प्रोडक्ट में। तब इसके लिए अभिक्रिया की दर कितनी हो जाएगी, तो भाई अभिक्रिया की दर देखो, ये जो रिएक्टेंट है ये प्रोडक्ट में बदल रहा है, मतलब रिएक्टेंट में कमी होगी। जब अभिक्रिया संपन्न होती है तो अभिकारक में कमी आती है और, और उत्पाद में वृद्धि होती है। तो इसके समय के साथ परिवर्तन को हम D R upon D T कर सकते हैं बच्चों, यहाँ पर D R upon D T कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो दर है, जो दर है वो इसके घातांक के जीरो पर निर्भर करेगा, मतलब ये जीरो पर शून्य कोटि का अभिक्रिया है। हमने बताया ना, इस रेट को दिखाने के लिए हम के और यहाँ पर पदार्थ के सांद्रण को घात में लिखते हैं। अब यहाँ पर सांद्रण शून्य है क्योंकि सांद्रण पर निर्भर ही नहीं करता, तभी ये शून्य कोटि का अभिक्रिया है। अब आप लोग कहोगे कि सर यहाँ पर बुक में माइनस लगा है, इसके पीछे रीजन क्या है? जब रासायनिक अभिक्रिया संपन्न होती है तो रिएक्टेंट है जो, अर्थात जो अभिकारक है उसमें कमी आती है, प्रोडक्ट में वृद्धि होती है, इसलिए आपका ये माइनस होता है। ठीक है, फिलहाल इतना क्लियर है बच्चों, कोई दिक्कत तो नहीं है यहां तक। अब यहां से मैं आपसे कह दूं कि dt को पक्षांतर, देखो भाई कि, किसी का सांद्रण ध्यान रखिएगा, किसी का सांद्रण यदि जीरो हो उसका मान कितना होगा, एक होगा, मतलब minus D R upon D T आपसे कहा जाए तो आप कह सकते हो यहाँ पर के बचेगा। किसी का घात भी शून्य है ना, उसका वैल्यू एक होता है। किसी का भी घात यदि शून्य है उसका वैल्यू एक होता है, मतलब minus D R D R बराबर इधर डी टी चला जाएगा तो के डी टी हो जाएगा बच्चों, क्या हो जाएगा, के डी टी हो जाएगा। अब दोनों पक्षों में हम समाकलन कर दें, माइनस का पक्षांतर कर दें तो हमारे पास डी आर बराबर निकल कर आ जाएगा माइनस के डी टी। ठीक है, अब दोनों पक्षों में समाकलन कर देते हैं। जब दोनों पक्षों में समाकलन करेंगे तो देखिएगा यहाँ पर समाकलन का चिन्ह ये हो गया डी आर, ठीक है, इधर के को बाहर ले लो, समाकलन हो जाएगा डी टी हो जाएगा। समाकलन कितना हो जाएगा बच्चों, डी टी हो गया, समाकलन का चिन्ह है।
जैसे मैं कहता हूं एक का आर के रिस्पेक्ट में यदि आप समाकलन कहोगे तो आर ही निकल कर आएगा, ठीक है बच्चों, माइनस के है, यहाँ पर एक है, टी के रिस्पेक्ट में यदि आप समाकलन करोगे तो टी आ जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। प्लस यहाँ पर आप सी लिख सकते हो जहां सी समाकलन नियतांक होता है, या जैसे आप लोग मैथ में सी लिखते हो, केमिस्ट्री में कभी-कभी आपको सी मिल जाएगा या आई मिल जाएगा, इंटीग्रेशन है ना, कांस्टेंट यानी समाकलन नियतांक है। अभी आपको कुछ समझ में नहीं आया कहां कहां से आ गया। देखो अभिक्रिया जो है रिएक्टेंट से प्रोडक्ट में बदल रहा था, अभिकारक उत्पाद में बदल रहा था। अभिक्रिया के दर को क्या है, समय के साथ परिवर्तन, अभिक्रिया की दर है, समय के साथ आर में परिवर्तन हो रहा है, अभिकारक में परिवर्तन हो रहा है, रिएक्टेंट में परिवर्तन हो रहा है। अभिक्रिया की दर को हम ऐसे लिखते हैं कि आपका दर स्थिरांक है, जो भी अभिकारक है उसका सांद्रण हम घात में लिखते हैं। ये सब हमने पढ़ा दिया है पिछले लेक्चर में, सब कुछ कंप्लीट है, आप लोग क्रम से देखते होंगे तभी मजा आएगा। अब बच्चों यहाँ पर किसी का घात भी शून्य होता है तो उसका मान एक हो जा-, हो जाता है, तो के गुणा एक करोगे तो आपका के ही आएगा, जैसे के गुणा एक करोगे तो भी के आएगा। डी टू को मैंने पक्षांतर कर दिया, माइनस को इधर ले गया, अब दोनों पक्षों में समाकलन कर दिया। यदि x के रिस्पेक्ट में समाकलन तो एक का x हो जाता, लेकिन r के रिस्पेक्ट में समाकलन है, डी आर आपका समाकलन है तो r हो जाएगा। यहां पर dt है तो एक का समाकलन t हो जाता है, ठीक है। x के रिस्पेक्ट में समाकलन एक का x होगा, r के रिस्पेक्ट में r हो जाएगा, y के रिस्पेक्ट में y हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहां तक क्लियर बच्चों, यहां तक कोई दिक्कत नहीं, दोनों पक्षों में समाकलन कर दिया मैंने, जहां i क्या है समाकलन नियतांक है। अब लोग यहाँ पर थोड़ा सा देखेंगे, समान अभिक्रिया रिएक्टेंट, रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बदल रहा था, शून्य कोटि के लिए हमने सेम किया बच्चों की आर में परिवर्तन समय के साथ कि आर के पावर जीरो शून्य कोटि सांद्रण पर निर्भर नहीं करता। अब यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर आर पावर जीरो का मान एक हो गया, फिर डी टी को पक्षांतर कर देंगे तो आपका डी आर बराबर ये चीज निकल कर आ गया बच्चों, ठीक है। आगे देखिएगा ये डी टी है ना, परिवर्तन आप लोग थोड़ा समझिएगा, नहीं तो कह दो सर ये डी टी समझ में नहीं आता। दोनों पक्षों में समाकलन कर दिया, समाकलन का चिन्ह सबको पता है। डी आर एक का यहाँ पर समाकलन आर, यहाँ पर एक का समाकलन मतलब टी के सापेक्ष में टी हो जाएगा, प्लस आई, आई जहां समाकलन नियतांक है। अब इसमें यह है कि मान लीजिए टाइम जीरो हो, टाइम जीरो होने का मतलब ये है कि जो हमारा पदार्थ था यदि टाइम जीरो है, समय जीरो है, तो अब क्रिया कोई संपन्न ही नहीं हो रहा है। मतलब आर का जो मान है, आर का मान है वो आर, आर का जो मान है बच्चों वो आर जीरो के बराबर है। कहने का मतलब प्रारंभिक सांद्रण की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर आर जीरो कर देते हैं प्रारंभिक स्टार्टिंग में, मतलब कोई परिवर्तन नहीं हो प्रारंभ में हम आर जीरो, चाहे आप लोग समझिएगा, इधर ना लिखकर थोड़ा सा नीचे लिख देते हैं, ठीक है, ये लो इसको काट दो आप। प्रारंभ में कहने का मतलब ये कुछ समय बाद का और ये प्रारंभ का अभिकारक मात्रा आ गया कि प्रारंभ में अभिकारक कितना रहा, बाद में कितना रहा, तो बाद का ये है आपका कि कुछ समय बाद टी समय पश्चात इतना हो गया, लेकिन पहले इतना रहा होगा। तो इसको यदि हम यहाँ पर वैल्यू रख दें तो आर के जगह आर जीरो, are not जिसे बोलते हैं। कुछ बच्चे कहते हैं सर are not कहाँ से आ गया, यार भाई थोड़ा समझ लो, और यहाँ पर आपका टाइम कितना हो जाएगा बच्चों, टाइम अपना जीरो हो जाएगा, प्लस आई हो जाएगा, मतलब आई बराबर आपका निकल कर आ गया आर नॉट. फिर इसका मान यहाँ पर रखेंगे, आंसर आ जाएगा, कुछ है ही नहीं है, ठीक है। तो हमने कहा कि t बराबर टाइम बराबर जीरो है तो r जो है प्रारंभिक में हम are not लिख सकते हैं, मतलब बच्चों जो हमारा r था वो प्रारंभ में are not रहा होगा। अब यहाँ पर r के जगह are not लिख दो, t के जगह जीरो रख दो, i है तो i, तो i का मान हमारा आ जाएगा are not, कितना आ जाएगा are not. समीकरण एक में मान रख देंगे, i के जगह are not तो रख दिया are not, ठीक है। और यहाँ से बच्चों इसको पक्षांतर करेंगे, प्लस है तो इधर माइनस आएगा, फिर t जो आपका गुणा में इधर आ जाएगा भाग में हो जाएगा, सीधा फंडा। अब लोगों को यहाँ पे भी प्रॉब्लम होगी, ऐसे ही नहीं आ जाता, आसानी से समझ में नहीं आती लोगों को, ठीक है। जैसा कि मैंने कहा, थोड़ा सा फिर से एक बार समझाता हूँ। ये मेरे पास r है माइनस के टी प्लस आई है, जब टाइम आपका जीरो है तो r का मतलब है प्रारंभिक में रहा होगा, प्रारंभिक स्टेज में रहा होगा, मतलब are not यहाँ पर रखें, माइनस के इंटू जीरो रखें, प्लस का आई रखें, तो आई बराबर आ गया आपका are not. इसका मान यहाँ पर रखें बच्चों, थोड़ा समझा देता हूँ। तो आर के जगह आपका are not मतलब आर है और माइनस के टी है और इसका मान है are not. एक काम करो, इसको इधर लाओ, माइनस का प्लस हो जाएगा और प्लस का माइनस हो जाएगा, कोई दिक्कत तो नहीं बच्चों ये चीज़। और यहाँ से मैं यदि आपसे कह दूं कि के का मान निकालो, शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए दर स्थिरांक का व्यंजक, तो ये आपका आ गया R naught minus R upon K, वो सॉरी टी, ठीक है, अपान टी आ गया। देख लो बच्चों, यही चीज़ तो है, यही चीज़ है ना, तो चीज़ें क्लियर हो गई आप लोगों से भाई, बता रहा हूँ है ना बच्चों। तो आप लोगों से उम्मीद यही करता हूँ यार कि आप लोग बेहतर रूप से तैयारी कर रहे होंगे और लगातार आपको लगातार वीडियोज प्रोवाइड कर रहा हूँ। 2024 का सेशन, नया सेशन स्टार्ट है, बस आप लोगों के मेहनत के ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोग कितना मेहनत करते हैं, बस आप लोगों के मेहनत के ऊपर है सब कुछ, ठीक है। निरंतर आपका मेहनत देखिए, यदि आप लोग थोड़ा सा भी शेयर करते हैं, सपोर्ट करते हैं ना बच्चों, तो हमें भी लगता है यार हम आप लोगों के लिए और बेहतर से बेहतर कंटेंट लाएं, बेहतर से बेहतर, बेहतर मेहनत करके आपको अच्छा सा कंटेंट प्रोवाइड करें। बस आप लोगों का प्यार सपोर्ट बना रहे और ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बच्चों, ताकि आप लोगों को इससे भी बेहतर कंटेंट मिल सके। ओके, जय हिंद, वंदे मातरम। और हाँ, यदि आपको इसका नोट्स लेना है तो कंटेक्ट नंबर दे दूंगा भैया, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं और नोट्स ले सकते हैं। ओके बच्चों, जय हिंद, वंदे मातरम।